Hello everyone, this is Rahul Vishwakarma. So इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं CSS की प्रॉपर्टी। लास्ट की वीडियो में क्योंकि हम लोगों ने स्टार्ट कर दिया था CSS और उसमें अलग अलग टाइप के CSS देखे थे, राइट। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे अलग अलग CSS की प्रॉपर्टीज और उसकी वैल्यूज़। तो हम लोग ने ऑलरेडी Color प्रॉपर्टी देख लिया है, राइट। तो Color प्रॉपर्टी में हम लोग ने देखा था कि Color जो प्रॉपर्टी होता है हम लोग किसके लिए देते हैं, किसी भी टेक्स्ट का Color चेंज करना है तो हम लोग क्या देते हैं, Color प्रॉपर्टी देते हैं। याद रखना, किसी भी टेक्स्ट का Color चेंज करना है तो हम लोग Color प्रॉपर्टी देते हैं, और किसी भी टेक्स्ट का या किसी भी चीज एलिमेंट का, HTML एलिमेंट का बैकग्राउंड चेंज करना है, Background-color चेंज करना है, तो उसके लिए <clears throat> हम लोग यूज़ करते हैं Background-color प्रॉपर्टी, ठीक है। तो डायरेक्टली वी एस Code में जाते हैं और देखते हैं कि ऑलरेडी Color प्रॉपर्टी हम लोगों ने देखा था कि अगर किसी भी टेक्स्ट का मुझे Color चेंज करना है तो Color प्रॉपर्टी अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। बैकग्राउंड, यहाँ पे बैकग्राउंड चेंज करके देखते हैं, इसका जो बैकग्राउंड है ना Internal CSS, इसका बैकग्राउंड चेंज करके देखते हैं। यहाँ पे लिखता हूँ मैं Background-color और सपोज ये देता हूँ, यहाँ पे देखो इसका बैकग्राउंड चेंज हो गया। अब सपोज मुझे क्या करना है, ये पूरे वेब पेज का Background-color चेंज करना है, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जाता हूँ पूरे वेब पेज में जो मेन सबसे सबका पेरेंट कौन है, बॉडी है ना, बॉडी, यहाँ पे बॉडी को एज अ सिलेक्टर लेता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ Background-color और यहाँ पे कुछ तो बैकग्राउंड अलग सा दे देता हूँ, ठीक है। तो ये देखो पूरे वेब पेज का Background-color चेंज हो गया, मस्त है ना, एकदम अमेजिंग। तो नेक्स्ट प्रॉपर्टी देखते हैं। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है Font-weight. Font-weight आपने देखा रहेगा जब अगर आपने गूगल डॉक्स या फिर माइक्रोसॉफ्ट वर्ड यूज़ करेगा तो वहाँ पे अगर किसी भी टेक्स्ट को बोल्ड करना रहता है तो हम लोग बोल्ड ही यूज़ करते हैं, राइट, बी करके यूज़ करते थे। वैसे ही यहाँ पे अगर किसी भी टेक्स्ट को बोल्ड करना है तो हम लोग bold text micro sorry font weight use करेंगे और उसका वैल्यू देंगे बोल्ड, या फिर आप 100 से 900 के रेंज में कोई भी वैल्यू आप दे सकते हो। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखो Font-weight 300 दिया है, तो फटाफट जाते हैं। अब देखो यहाँ पे जो ये क्या है, एक एच वन टैग है, राइट। एच वन टैग में अगर आप यहाँ पे देखोगे ना Font-weight का, ये देखो अलग अलग 100 से लेकर 900 तक प्रॉपर्टी आती है। यहाँ पे अगर मैं बोल्ड दूंगा तो कुछ भी इस पर इफेक्ट नहीं करेगा, क्योंकि ये जो एच वन टैग है ना इसमें इंटरनली भी CSS लिखा रहता है, मतलब एच वन टैग में ऑलरेडी CSS लिखा रहता है, ठीक है। तो उसके अंदर आप देखोगे तो ऑलरेडी यहाँ पे क्या होगा, बोल्ड लिखा रहेगा। तो फॉर एग्जांपल अगर आपको इसका प्रूफ चाहिए तो हम लोग क्या करते हैं, इसको वेब पेज में इसको ऐसा ओपन करते हैं और यहाँ पे क्या होता है, आपका जो ब्राउजर है उसमें जाओगे, वहाँ पे राइट क्लिक करो। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे इंस्पेक्ट का ऑप्शन मिलता है, ये विंडोज़ में भी सेम रहेगा, आपको इंस्पेक्ट करने का ऑप्शन मिलता है। इंस्पेक्ट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप देखोगे तो पूरा का पूरा आपका HTML जो है ना, HTML पेज यहाँ पे दिखेगा। जो HTML पेज में जो भी यहाँ पे लिखा है ना, ये पूरा का पूरा यहाँ पे दिखेगा। अब देखो यहाँ पे हम लोग क्या देख रहे हैं, एच वन टैग। तो एच वन टैग कहाँ पे, ये वाला एच वन टैग है, इस पर क्लिक करो। एच वन टैग पे क्लिक करने पे यहाँ पे देखो ये क्या है, एच वन टैग का इंटरनल प्रॉपर्टी है, ये सब दिख रहा है यहाँ से लेके यहाँ तक, ये एच वन टैग का इंटरनल प्रॉपर्टी है। इसके अंदर देखोगे तो Font-weight मैंने ऑलरेडी डाला था, ये तो निकाल देता हूँ।
ये जो Font-weight डाला था ये निकाल देते हैं। यहाँ पे आप देखोगे तो Font-weight क्या दिया है, बोल्ड दिया है, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर ऑलरेडी Font-weight अप्लाई किया जाता है। ये बाकी इसके अलग अलग CSS अप्लाई ऑलरेडी है, इसलिए इस पर अगर मैं Font-weight डालूंगा तो कुछ भी असर नहीं पड़ेगा। एक और चीज़ आपको इंटरेस्टिंग बताता हूँ कि यहाँ पे आप ना यहाँ से भी एडिटिंग कर सकते हो। यहाँ से भी मैं अगर Font-weight डाल दूँ, ठीक है, यहाँ से भी Font-weight ऐसा डाल के अलग अलग ऐसा डाल सकता हूँ। यहाँ से भी आप चीज़ें अप्लाई कर सकते हो। फॉर एग्जांपल यहाँ से मुझे क्या करना है, इसका Color चेंज करना है, तो यहाँ से देखो अलग अलग Color भी चेंज कर सकता हूँ मैं ऐसा, ठीक है। बट ये जो होता है ना, ये टेम्प्रेरी होता है, यानी कि ये डीबगिंग के लिए दिया जाता है। ये जो चेंजेस आप यहाँ पे कर रहे हो, ये अगर आप इसको वेब पेज को रीलोड करोगे ये गायब हो जाएगा, देखो जैसा था वैसा हो गया वापस, ठीक है। तो ये आपको कहीं पे भी आपके बुक में नहीं मिलेगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें हम लोग जब वेब डेवलपमेंट या करते हैं तो मोस्टली वेब डेवलपर्स ये सारी चीज़ें यूज़ करते हैं, बहुत ही यूजफुल चीज़ है। ऑलराइट, तो ये हो गया आपका Font-weight. तो Font-weight हम मैंने आपको एक्चुअली बताया नहीं। Font-weight सपोज मुझे इस पे ये पी पी टैग पे अप्लाई कर सकते हो Font-weight, क्योंकि पी टैग के अंदर देखोगे जो Internal CSS होता है उसका, उसमें Font-weight नहीं होता है। तो मैं यहाँ पे अगर देखोगे तो Font-weight लिखता हूँ, यहाँ पे Font-weight ऑलरेडी यहाँ पे लिखा गया है, ठीक है, पी टैग पे ऊपर Font-weight लिखा गया है, ठीक है। यहाँ पे देखो Font-weight ऑलरेडी लिखा गया है, I don't know मैंने कब लिखा, शायद तो निकाल देते हैं फिलहाल के लिए। तो यहाँ पे देखो अभी Font-weight नहीं है, तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ Font-weight. और अभी देखो ये पतला सुकड़ा सा एकदम टेक्स्ट है, इसको मैं यहाँ पे अगर मैं डाल देता हूँ Font-weight, और यहाँ पे देखो जैसे 600 डाला, यहाँ से आप अलग अलग प्रॉपर्टीज़ भी सिलेक्ट सकते हो। मैं यहाँ पे बोल्ड लिखता हूँ, तो बोल्ड करोगे तो देखो यहाँ पे Font-weight एकदम बोल्ड हो गया, ठीक है। तो I hope आपको समझ गया कि Font-weight कैसे देते हैं। तो अगर मुझे यहाँ पे लिखना है Font-weight, अब ये चीज़ यहाँ पे अप्लाई नहीं होगा, अगर मैं यहाँ पे तो रीलोड कर दूंगा तो ये गायब हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं इसके अंदर भी लिख देता हूँ सेमी कोलन डाल के, यहाँ पे लिख देते हैं Font-weight, और यहाँ पे मैं लिखता हूँ बोल्ड। एक और आता है इसके अंदर बोल्डर, थोड़ा उससे ज़्यादा बोल्ड रहता है। ऑलराइट, तो देखो ये Font-weight मेरा बोल्ड हो गया। उसके बाद नेक्स्ट प्रॉपर्टी देखते हैं Font-style, ठीक है। Font-style में क्या होता है, आप टेक्स्ट को इटैलिक या ऑब्लिक बना सकते हैं। इटैलिक और ऑब्लिक में ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं होता है। इटैलिक मतलब आपका जो टेक्स्ट होगा थोड़ा टेढ़ा हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, ये जो एच वन टैग है ना, इसको थोड़ा टेढ़ा बनाते हैं। टेढ़ा बनाने के लिए हम लिखते हैं यहाँ पे Font-style, ठीक है। तो Font-style मैं देता हूँ इटैलिक, तो देखो ये क्या हो गया, टेढ़ा हो गया। तो दूसरा वैल्यू आता है ऑब्लिक। ऑब्लिक भी एकदम मतलब ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं रहता है। ऑलराइट, तो नेक्स्ट प्रॉपर्टी देखते हैं Text-decoration. Text-decoration किसके लिए यूज होता है, अगर आपको किसी भी टेक्स्ट के अंदर अंडरलाइन करना है, उसका लाइन थ्रू करना है, देखो अलग अलग प्रॉपर्टीज है, लाइन थ्रू, अंडरलाइन, ओवरलाइन, तो डायरेक्टली हम लोग इंप्लीमेंट करते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे इसको ठीक है, इसको हम लोग को देना है Text-decoration और यहाँ पे लिख देंगे सपोज अंडरलाइन। तो देखो इसके अंदर अंडरलाइन आ गया। अगर मैं इसको चेंज करके लिख देता हूँ लाइन थ्रू, तो देखो ये टेक्स्ट मोस्टली अगर आपको किसी को टेक्स्ट को डिलीट करना है, टेक्स्ट को डिलीट करना, इंडिकेशन करना है कि ये टेक्स्ट डिलीट हो गया, कैंसिल हो गया, उसके लिए यूज़ करते हैं। फिर इसके बाद आता है आपका ओवर लाइन आता है, मतलब टेक्स्ट के ऊपर से ऐसा ओवर लाइन जाता है, ठीक है। और एक चीज़ आपको बताता हूँ, यहाँ पे दूसरा जो प्रॉपर्टी है नन, इसका यूज़ कब करते हैं, तो जो आपका एंकर टैग होता है, एंकर टैग में हम लोग क्या करते हैं, लिंक इंसर्ट करते हैं, राइट। तो एंकर टैग में हम लोग लिंक इंसर्ट करते हैं, ये इलेवन स्टैंडर्ड में मैंने पढ़ाया है। तो ये एक एंकर टैग मतलब ऐसे ए टैग होता है, इसके अंदर मैं लिख दूंगा H R E F, H R E F, और इसके अंदर सपोज गूगल डॉट कॉम का लिंक डालता हूँ, H T T P S colon slash slash W W W dot Google dot com, इसका लिंक डाल दिया, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, आया कि नहीं, हाँ यहाँ पे सॉरी यहाँ पे भी डाल देते हैं टेक्स्ट इसके बीच में गूगल, ठीक है। अब ये दिख नहीं रहा है तो इसको मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे ए को एज अ सिलेक्टर लेता हूँ, इसकी Font-size बढ़ा देते हैं, Font-size दे देता हूँ मैं हंड्रेड पिक्सल डालता हूँ, ठीक है, हंड्रेड पी एक्स। तो यहाँ पे देखो Font-size बढ़ गया। अब देखो जो एंकर टैग है ना, इसको बाय डिफॉल्ट यहाँ पे अंडरलाइन है, मैंने अंडरलाइन कहीं पे नहीं दिया है, ए टैग के अंदर मैंने कहीं पे भी अंडरलाइन लिखा नहीं है, बट बाय डिफॉल्ट उसके अंदर अंडरलाइन आ रहा है। तो इसको निकालेंगे कैसे, इसको निकालने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, यहाँ पे निकालने के लिए Text-decoration यूज़ करेंगे। यहाँ पे लिखेंगे Text-decoration और नन लिख देंगे। नन लिखोगे तो उसके अंदर का जो नीचे का अंडरलाइन टेक्स्ट है वो निकल जाएगा, ठीक है। और अगर देखो एंकर टैग का जो यूज़ है आप जाके खुद से ही पढ़ सकते हो डब्ल्यू थ्री स्कूल वेबसाइट पे, या फिर इस पर देखो मैंने जो बताया इस पर क्लिक करोगे तो दूसरा वेब पेज ओपन होता है, ठीक है। गूगल डॉट कॉम देखो ओपन हो गया। ऑलराइट, तो I hope आपको ये भी क्लियर हो गया रहेगा Text-decoration. नेक्स्ट है Text-align. Text-align का काम क्या होता है, आपका जो टेक्स्ट होता है उसको अलग अलग पोजीशन पे सेंटर करना है, और वो हॉरिजॉन्टली होता है हमेशा, लेफ्ट राइट सेंटर और एक जस्टिफाई होता है। वर्टिकली आप टेक्स्ट को अलाइन नहीं कर सकते इसके थ्रू, सिर्फ आपको हॉरिजॉन्टली अलाइन कर सकते हो, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, ये जो है ना Internal CSS यानी कि एच वन टैग, इसको अलाइन करके देखते हैं। तो एच वन टैग किधर है, इसका यहाँ पे है, ठीक है। यहाँ पे लिखता हूँ Text-align, तब वो सेंटर देता हूँ, तो देखो सेंटर में अलाइन हो गया। और एक चीज़ आपको बता दूँ, जो हर एक टेक्स्ट होता है ना वो बाय डिफॉल्ट क्या होता है, लेफ्ट में अलाइन होता है। देखो जितने भी मैंने टेक्स्ट लिखे सब क्या है, बाय डिफॉल्ट लेफ्ट में अलाइन है, ठीक है। तो आपको लेफ्ट अलाइन करने की तो जरूरत पड़ती नहीं है, आपको अगर सेंटर या राइट अलाइन करना है, जस्टिफाई करना है, तो उस केस में आप यूज़ कर सकते हो। तो Text-align मैंने इसको सेंटर किया तो देखो सेंटर में चले गया। अब इसको राइट में चाहिए तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ राइट, तो ये राइट में चले गया, राइट। और उसके बाद राइट राइट हो गया, ठीक है। और उसके बाद नेक्स्ट है जस्टिफाई वाला। एक जस्टिफाई के लिए मैं क्या करता हूँ, एक पैराग्राफ ले लेता हूँ। पैराग्राफ कहाँ से मिलेगा, यहाँ से लिखता हूँ कार्स वीक, और यहाँ से हम लोग उठा लेते हैं। ये जो है ना टेक्स्ट उठा लिया और मैं क्या करता हूँ, एक पैराग्राफ बना देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। पैराग्राफ में पी टैग ले लेते हैं, इसके अंदर ये सारा टेक्स्ट कॉपी पेस्ट कर दिया, ठीक है। अभी फिलहाल देखो ये जो ये भी टेक्स्ट क्या है, ये भी लेफ्ट अलाइन है, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, ये पैराग्राफ टैग को यहाँ पे इसका स्टाइलिंग करते हैं। यहाँ पे हम लोग पी टैग लेते हैं, ठीक है, और इसके अंदर लिखते हैं Text-align, इसको लिखते हैं जस्टिफाई। ध्यान से देखो यहाँ पे जस्टिफाई करने पे क्या हुआ, जो लेफ्ट साइड में देखो सारे वर्ड्स तो प्रॉपरली अलाइन है, बट राइट साइड में देखो हर एक वर्ड जो यहाँ पे देखो प्रॉपरली अलाइन हो गए वर्टिकली। यहाँ पे देखो किसी वर्ड में आगे पीछे नहीं है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे जस्टिफाई निकालता हूँ, अब देखना यहाँ पे, अब देखो ये थोड़ा पीछे है, ये आगे है, ये थोड़ा उसके पीछे है। मैं इसको थोड़ा छोटा करता हूँ तो आपको समझेगा। अब देखो यहाँ पे, अब देखो यहाँ पे जो वर्ड्स है ना आगे पीछे आ रहे हैं, राइट। ये वर्ड्स जो है ये आगे पीछे आ रहे हैं, यहाँ पे देखो प्रॉपरली अलाइन नहीं आया, यहाँ पे देखो आगे पीछे आ रहे हैं। बट मैं क्या करता हूँ, जैसे यहाँ पे जस्टिफाई डाल देता हूँ, सब कुछ देखो लेफ्ट में और राइट में सब कुछ प्रॉपरली अलाइन हो गए वर्टिकली, राइट। तो कभी भी आपको ऐसा पैराग्राफ या कुछ भी प्रॉपरली राइट एंड लेफ्ट में प्रॉपरली अलाइन चाहिए दोनों साइड से, तो जस्ट Text-align आप लिख सकते हो जस्टिफाई। ऑलराइट, तो नेक्स्ट प्रॉपर्टी देखते हैं Font-family. Font-family क्या होता है, आपको अगर फॉन्ट का जो फैमिली चेंज करना है, यानी कि जो जो कैरेक्टर्स होते हैं अलग अलग, आप उसका ये चेंज करते हो, स्टाइल चेंज करते हो। फॉर एग्जाम्पल मुझे क्या करना है, ये जो है ना ये Internal CSS जो लिखा है ना, इसका स्टाइल चेंज करना है, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा Font-family. देखो अलग अलग फॉन्ट की फैमिलीज हैं जो मेरे लैपटॉप में फ़िलहाल के लिए है, इसलिए यहाँ पे ये दिख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसको देखता हूँ, देखो ये एकदम अलग इसका फॉन्ट हो गया। तो फॉर एग्जांपल मैं दूसरा लेता हूँ, ये कुछ आ, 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 अलग लेता हूँ एक, ठीक है। तो ये देखो कि Font-style एकदम अलग हो गई, ठीक है। तो ये हो गया आपका Font-family. उसके बाद आता है क्या, नेक्स्ट जाते हैं Font-size. तो Font-size हम लोगों ने ऑलरेडी देख लिया। फिर इसमें एक चीज़ बताने वाली है कि Font-size मतलब आपका जो टेक्स्ट रहता है उसका साइज बढ़ाने के लिए यूज होता है, ठीक है। बट इसमें अलग अलग यूनिट्स होते हैं, जैसे हम लोग अभी देखा पिक्सल, पी एक्स मतलब पिक्सल, इसमें आप इंच, मिलीमीटर, सेंटीमीटर या पी पी टी मतलब पॉइंट्स में भी अलग अलग वैल्यूज डाल के इसको फॉन्ट का साइज बढ़ा सकते हो। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं पी एक्स यहाँ पे एम एम डाल दूँ, देखो इसका Font-size, I N डाल दूँ तो इसका Font-size आप देख सकते हो कितना बड़ा हो गया, ठीक है। I N डालने में बहुत ज़्यादा Font-size हो गया इसका। उसके बाद इसको मैं ऐसा टेन करता हूँ तो Font-size दिखेगा इसका, देखो बहुत बड़ा हो गया एक्चुअली, ठीक है। या फिर मैं इसका यहाँ पे सी एम डाल सकता हूँ, तो अलग अलग Font-size है। बट ये जितने भी Font-size आपको जो यूनिट्स दिया ना, ये सारे एब्सोल्यूट होते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं क्या करता हूँ, तो यहाँ पे देखो उसके लिए मैंने एक लिंक दिया है, इसको ओपन करोगे, ये लिंक ओपन करोगे तो यहाँ पे जाएगा CSS यूनिट्स। इसके अंदर आपको दो मिल जाएगा, एक एब्सोल्यूट लेंथ तो जो मैं आपको दिया है सेंटीमीटर, मिलीमीटर, इंच, ये सर आप पढ़ सकते हो यहाँ पे। तो तो जो भी प्रोफेशनल वेब डेवलपर्स होते हैं ना, वो लोग ये सारी चीज़ें जल्दी यूज़ नहीं करते हैं, क्योंकि आजकल का जो ज़माना है ना वो रिस्पॉन्सिव वेबसाइट का ज़माना है। यानी कि हम लोग के पास बहुत सारे अलग अलग डिवाइस, अलग अलग साइज़ के डिवाइस है, लैपटॉप है, कंप्यूटर है, उसका टैबलेट है, फिर मोबाइल है। तो हर एक जो डिवाइस में ना जो वेबसाइट होना चाहिए परफेक्ट दिखना चाहिए, राइट। जो मोबाइल है उसमें फॉन्ट छोटा दिखना चाहिए, जो वेबसाइट जो लैपटॉप है उसमें फॉन्ट बड़ा दिखना चाहिए वेबसाइट का। तो अगर ये चीज़ यूज़ करोगे ना तो हर एक डिवाइस में उतना ही Font-size दिखेगा, ठीक है। बड़ा रहे तो हर हर डिवाइस में बड़ा बड़ा दिखेगा, बट अगर आपको आपको रिस्पॉन्सिव बनाना है ना तो ये सारे Font-size यूज़ कर सकते हो। आज जो प्रोफेशनल्स होते हैं ना ये सारे Font-size यूज़ करते हैं, ई एम, आर ई एम, ये सारे आप अलग से जाके पढ़ सकते हो, ठीक है। तो बढ़ते हैं वापस अपने की तरफ। फिर इसके बाद नेक्स्ट है लेटर स्पेसिंग। लेटर स्पेसिंग क्या होता है, अगर आपके आ, इसके अंदर मतलब वर्ड्स के जो लेटर्स है ना उसके बीच में स्पेस बढ़ाना है तो उसके लिए यूज होता है लेटर स्पेसिंग, ठीक है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे जो Internal CSS है इसके लेटर्स के बीच में स्पेस बढ़ाना है, तो मैं लिखूंगा यहाँ पे लेटर स्पेसिंग और सपोज ट्वेंटी पिक्सल डालता हूँ। देखो सारे लेटर्स के बीच में स्पेस यहाँ पे बढ़ गया। Alright, next next is padding. अब देखो Padding समझाने के लिए मैं आपको यहाँ पे लेके चलता हूँ Padding, ठीक है। तो ये डब्ल्यू थ्री स्कूल है, ये बहुत ही बेस्ट वेबसाइट है आपका CSS या फिर HTML सीखने के लिए, ठीक है। तो जो Padding और मार्जिन इन दोनों के बीच में ना डेवलपर्स अक्सर कंफ्यूज रहते हैं, जो एक्सपीरियंस लोग होते हैं ना वो भी कंफ्यूज रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो जो Padding का यूज होता है वो क्या होता है, कोई भी जो एलिमेंट होता है उनके आजू बाजू स्पेस बढ़ाने के लिए होता है, ठीक है। उनके अंदर का स्पेस बढ़ाने के लिए यूज होता है क्या, Padding. फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखो ये बॉक्स है पूरा, ठीक है, और इसके अंदर ये एलिमेंट है, इसके आजू बाजू का स्पेस बढ़ाने के लिए क्या यूज हो रहा है, padding. Create a space around an element content, जो भी ये जो एलिमेंट है इसके जो भी कंटेंट है इसके अंदर उसके अराउंड में स्पेस बढ़ाता है, ठीक है, मतलब उसके अंदर का स्पेस बढ़ाता है। Padding मतलब अंदर का स्पेस बढ़ता है, ठीक है। तो अब देखो Padding जो होता है ये क्या होता है, एक प्रॉपर्टी होता है, इसकी वैल्यू होता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखो, तो यहाँ पे अब देखो Padding समझते हैं। तो ये जो है तो हम लोग ओपन करते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या है, एक एच टू टैग दिया है, ये एच टू टैग में क्या दिया है यहाँ पे, मतलब एच टू टैग में जो टेक्स्ट लिखा है वहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है। उसके बाद यहाँ पे एक डिव टैग है, ठीक है। अब ये डिव टैग जो है यहाँ पे देख रहे हो, अब डिव टैग के अंदर एक एलिमेंट है, ऑलराइट। तो ये डिव टैग एक अलग सा टैग है जिसके बारे में मैंने आपको पढ़ाया नहीं, फिर भी समझ लो टैग है एक टाइम का, एक टैग है जिसके अंदर हम लोग कंटेंट दिखाते हैं, ठीक है। अब देखो इस डिव टैग को हम लोग ने एज ए सिलेक्टर लिया है यहाँ पे, और यहाँ पे Internal CSS लिखा है, और Internal CSS में यहाँ पे क्या लिखा है, Padding सेवेंटी पिक्सल, ठीक है। Padding सेवेंटी पिक्सल लिखने के बाद अगर मैं इस सेवेंटी पिक्सल Padding निकाल दूँ तो देखो यहाँ पे क्या होगा, इसको रन करते हैं, देखो ये कितना पतला सा हो गया, इसके आजू बाजू का जो स्पेस है सब गायब हो गया, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे वापस से Padding डाल देता हूँ तो Padding डालने के बाद क्या हो रहा है, Padding डालने के बाद देखो इस जो ये अंदर का एलिमेंट है उसका, उसके आजू बाजू क्या हो रहा है, स्पेस क्रिएट हो रहा है, ठीक है।
इस डिव के अंदर एलिमेंट कौन सा है, दिस इज एलिमेंट, देखो ये वाला, this element has a pad of 70 pixel. तो इसके आजू बाजू क्या हो रहा है, स्पेस क्रिएट हो रहा है, देखो, ठीक है। अब इसको क्या कर सकते हो आप, इंस्पेक्ट करोगे, ऐसा इंस्पेक्ट करने के बाद यहाँ पे जाओगे तो देखो एक बॉक्स मॉडल आता है। जब नीचे जाओगे यहाँ पे एक बॉक्स मॉडल आता है स्टाइल टैब, स्टाइल टैब के अंदर। इसके अंदर जाओगे ना, ये जो ग्रीन, ग्रीन कलर का देखो, इसके अंदर आप ऐसा माउस ओवर करोगे तो यहाँ पे देखो ये वाला भी हाईलाइट होगा, जो ग्रीन कभी भी Padding को ग्रीन में हाईलाइट करता है। तो देखो यहाँ पे क्या दिखा रहा है, ऊपर टॉप में 70 पिक्सल है, राइट में 70 पिक्सल है, बॉटम में 70 पिक्सल है और लेफ्ट में भी क्या है 70 पिक्सल है, ठीक है। तो यहाँ पे चारों तरफ क्या है, इस बॉक्स के ये जो एलिमेंट है इसके अंदर, इसके चारों तरफ क्या है 70 पिक्सल का Padding अप्लाई हो रहा है, ठीक है। और मुझे यहाँ पे एक और चीज़ है कि अगर मुझे अलग अलग Padding अप्लाई करना है, ठीक है, Padding लेफ्ट राइट, तो यहाँ पे और भी ऑप्शन मिलते हैं। सपोज मुझे Padding टॉप देना है तो यहाँ पे आप लिख दो Padding टॉप सिर्फ, तो यहाँ पे सिर्फ टॉप में Padding अप्लाई होगा। Padding लेफ्ट देना है तो यहाँ पे आप Padding लेफ्ट दे दो, सिर्फ लेफ्ट साइड, यानी कि इसके लेफ्ट साइड में सिर्फ Padding होगा। राइट देना है वैसे राइट दे दो, बॉटम देना बॉटम दे दो। अगर आपको सब कुछ साथ में देना है तो आप ऐसे लिख सकते हो Padding लेफ्ट, फिर इसके बाद यहाँ पे ऐसा लिख सकते हो Padding राइट, ठीक है, और यहाँ पे 20 पिक्सल, वो मुझे अलग अलग देना है तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ 20 पिक्सल, ठीक है। तो ये देखो Padding राइट में 20 पिक्सल अप्लाई होगा। उसके बाद यहाँ पे Padding टॉप, इस पर आपका सपोज Padding टॉप में मुझे देना है यहाँ पे 40 पिक्सल, तो ये देखो Padding टॉप में 40 पिक्सल अप्लाई हो रहा है। उसके बाद Padding बॉटम देना, तो वैसे ही आप Padding बॉटम भी दे सकते हो। अब देखो यहाँ पे क्या कर रहे हैं हम लोग, अलग अलग Padding दे रहे हैं, राइट। हम लोग को अलग अलग Padding है, टॉप में अलग देना है, राइट में अलग देना है, बॉटम में अलग देना है, हर जगह अलग अलग Padding देना है, राइट। तो ये एक तरीका है, ये तो एक लॉन्ग वे तरीका है। एक दूसरा तरीका शॉर्टकट तरीका। शॉर्टकट तरीका क्या है, यहाँ पे आप साथ में दे सकते हो, यानी कि ऐसा सिर्फ यहाँ पे Padding लिखो, ठीक है। Padding लिखने के बाद यहाँ पे आप सिर्फ यहाँ पे जैसे 20 पिक्सल लिखोगे, 20 पिक्सल आप यहाँ पे अगर लिख रहे हो, ठीक है, सपोज यहाँ पे मैंने 20 पिक्सल लिख दिया। अभी जो 20 पिक्सल है ये सब, सब तरफ से इक्वली अप्लाई होगा, यानी कि टॉप में 20 पिक्सल हो जाएगा, राइट में 20 पिक्सल, बॉटम में 20 पिक्सल और लेफ्ट में 20 पिक्सल, यहाँ पे साथ में सब जगह अप्लाई हो गया। बट मुझे क्या करना है, सब जगह अलग अलग देना है, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे आप चार प्रॉपर्टी एक साथ दे सकते हो, यानी कि पहले टॉप में 20 पिक्सल चाहिए, फिर राइट में 30 पिक्सल चाहिए, ठीक है, यहाँ से पी एक्स निकल गया। फिर इसके बाद यहाँ पे ये जो पहला होता है वो टॉप होता है, फिर इसका दूसरा होता है राइट होता है, तीसरा जो होता है ना बॉटम होता है, ठीक है। तीसरा क्या होगा, बॉटम होगा। तो बॉटम में सपोज मुझे 40 पिक्सल चाहिए, तो यहाँ पे बॉटम हो गया। फिर इसके बाद लेफ्ट में मुझे सपोज 70 पिक्सल चाहिए, तो अब मैं इसको रन करूँगा तो देखो ये यहाँ पे अलग अलग यहाँ पे Padding अप्लाई हो रहा है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं आपको इंस्पेक्ट करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखो क्या ऊपर देखो ट्वेंटी है, राइट में थर्टी है, बॉटम में फोर्टी है और लेफ्ट में कितना है, सेवेंटी है, ठीक है। तो यहाँ पे Padding क्या हो रहा है, अलग अलग अप्लाई हो रहा है। अब तो I hope ये चीज़ आपको समझ में आ गई रहेगी। तो यहाँ पे देखो जैसे कि दिया है Padding, आप एक साथ भी दे सकते हो या फिर अलग अलग ऐसी प्रॉपर्टीज भी दे सकते हो, ठीक है। ऐसे अलग अलग आप अलग अलग Padding अप्लाई कर सकते हो या फिर जैसे मैंने बताया आपको एक साथ भी आप सारा Padding दे सकते हो, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे देखो पहले टॉप आता है, फिर राइट आता है, फिर बॉटम आता है, फिर लेफ्ट आता है, ठीक है। ये आप डॉक्यूमेंटेशन चाहिए तो पढ़ सकते हो। ऑलराइट, अब उसके बाद आपको बताता हूँ मार्जिन। तो मार्जिन आप देखने के बाद आपको लगे तो Padding जैसा ही है, ठीक है, क्योंकि मार्जिन और Padding में बहुत कंफ्यूजन रहता है और ऑलमोस्ट सेम रहता है। बट जो मार्जिन और Padding में डिफरेंस है, जो Padding का यूज होता है वो क्या होता है, अपने एलिमेंट के आजू बाजू स्पेस देने के लिए होता है। एलिमेंट के अंदर जो वैल्यू है उसके आजू बाजू स्पेस क्रिएट करता है। बट जो मार्जिन होता है ना, ये जो एलिमेंट होता है उसके आजू बाजू स्पेस क्रिएट करता है, ठीक है। तो जब हम Padding देते थे तो क्या होता था, Padding देते थे तो ये जो एलिमेंट है इसके इस ये जो एलिमेंट है, राइट, ये जो इसके ऊपर Border अप्लाई हुआ है उसके आजू उसके अंदर जो ये वाला टेक्स्ट है इसके आजू बाजू स्पेस क्रिएट होता है जब हम Padding देते थे। बट जब हम मार्जिन देंगे ना तो मार्जिन तो इस एलिमेंट, ये जो पूरा एलिमेंट है ना, इसके आजू बाजू स्पेस क्रिएट होगा, ठीक है, यही डिफरेंस है। तो देखो जैसे मार्जिन दिया, मार्जिन देने के बाद इसके अंदर स्पेस क्रिएट नहीं हुआ, उसके उस एलिमेंट के पूरा आजू बाजू स्पेस क्रिएट हुआ। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे सेम है, एच टू टैग है, यहाँ पे एच टू टैग है और इसके बाद यहाँ पे डिव टैग है, ठीक है। यहाँ पे Padding की जगह पे क्या दिया है, मार्जिन दिया है सेवेंटी पिक्सल। तो क्या हो रहा है यहाँ पे देखो, अगर मैं इसको इंस्पेक्ट करता हूँ, इंस्पेक्ट करने के बाद ये बॉक्स मॉडल आपको दिखाता हूँ, तो देखो जब भी मार्जिन होता है ना वो ऑरेंज में दिखता है। तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे इंस्पेक्ट करता हूँ, ये देखो ये डिव टैग है, तो यहाँ पे देखो मार्जिन देखो कहाँ पे अप्लाई हो रहा है, उसके आजू बाजू मार्जिन अप्लाई हो रहा है, ठीक है। उसके आजू बाजू देखो सेवेंटी सेवेंटी पिक्सल का यहाँ पे मार्जिन अप्लाई हो रहा है। यहाँ पे भी आप margin top, margin right, margin bottom, margin left दे सकते हो, ऑलराइट। या फिर आपको अगर साथ में देना है एक साथ पर अलग अलग मार्जिन देना है तो यहाँ पे देखो पहला पहला जो देते हो टॉप होता है, फिर दूसरा देते हो राइट में अप्लाई होता है, ये देते हो तो आप बॉटम में अप्लाई होता है, और ये वाला दोगे तो आप एकदम लेफ्ट में अप्लाई होगा, ठीक है। तो ये डॉक्यूमेंटेशन चाहिए तो पढ़ सकते हो पूरा का पूरा। ये सारी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें आपके सिलेबस के आउट ऑफ था, आपके सिलेबस में नहीं था, फिर भी मैंने आपको बता दिया, ऑलराइट। ये था आपका Padding. उसके बाद Border, Border देख लेते क्या होता है। तो Border में क्या होता है, डायरेक्टली यहाँ पे जाते हैं। अब देखो चाहिए तो मुझे यहाँ पे क्या चाहिए, सपोज करो कि मुझे इस पे ये पैराग्राफ पे Border चाहिए, तो मैं क्या करूँगा यहाँ पे सिंपली लिखूंगा Border और यहाँ पे लिख दूंगा सॉलिड, ठीक है। ये Border की प्रॉपर्टी होती है सॉलिड। देखो जैसे ही मैंने लिखा Border सॉलिड, यहाँ पे इस पैराग्राफ के आजू बाजू Border क्रिएट हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे इस Border का साइज अगर बढ़ाना है तो यहाँ पे आप लिख सकते हो, इसके आगे के आगे लिख सकते हो वन पी एक्स। तो by default one P X होता है, सपोज मैं इसको टेन पी एक्स करता हूँ, देखो Border का साइज एकदम मोटा हो गया, ठीक है। अब Border का जो टाइप होता है ना, इसमें अलग अलग और भी इसके टाइप होते हैं। सॉलिड की जगह पे आप डॉटेड दे सकते हो, ठीक है, तो यहाँ पे डॉट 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 Border आएगा, या फिर यहाँ पे डैश Border आता है, देखो डैश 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 क्रिएट हो रहा है यहाँ पे, या फिर यहाँ पे और भी प्रॉपर्टीज होती है देखो Border की, जैसे कि ग्रूव हो गया, रिड्ज हो गया, इनसेट आउटसेट, ये सब आप टेस्ट कर सकते हो, ठीक है। इनसेट आउटसेट मैं आपको दिखा देता हूँ। इनसेट देखो एकदम अंदर की तरह फ्रेम की तरह दिख रहा है, राइट। आउटसेट देखो, आउटसेट में एक बाहर की तरह दिख रहा है, बाहर फ्रेम की तरह दिख रहा है, राइट। बाकी भी आप ऐसा ट्राई कर सकते हो, ऑलराइट। ये हो गया Border. उसके बाद आता है Background-image. तो देखो हम लोग अभी तक यहाँ पे क्या किया था, पूरा बॉडी का, पूरे वेब पेज का यहाँ पे Border Background-color चेंज किया था। अब हम लोग क्या करेंगे, बैकग्राउंड में इमेज डालेंगे, ठीक है। ये वाला जो है ना बॉडी के अंदर से मैं Background-color निकाल देता हूँ। हम लोग यहाँ पे Background-image डालेंगे, ठीक है। यहाँ पे Background-image. अब इमेज डालने के लिए यहाँ पे आपको यूज़ करना पड़ता है कि वैल्यू URL। Background-image में साथ में आपको यूज़ करना पड़ता है URL, और इस URL के अंदर, ठीक है, इस URL के अंदर आपको क्या लिखना पड़ेगा, यहाँ पे आपको इमेज का पार्ट डालना पड़ेगा, जो भी इमेज आपको दिखाना है। तो फॉर एग्जांपल मुझे ये बटन दिखाना है बैकग्राउंड में, ठीक है। ये बटन अगर मुझे दिखाना है तो मैं यहाँ पे लिखूंगा इसका पाथ। तो ये उसका पाथ क्या है, ये इमेजेस के अंदर और बटन डॉट पी एन जी के अंदर है, ठीक है। यहाँ पे देखो पूरा का पूरा बैकग्राउंड में इमेज ही इमेज दिख रहा है, ठीक है। बट ये इमेज देखो बार बार दिख रहा है, ठीक है, ये इमेज रिपीट हो रहा है, बार बार वही इमेज दिख रहा है। तो इसको हटाने के लिए एक प्रॉपर्टी आता है जिसको बोलते हैं, यहाँ पे देखो जिसको बोलते हैं Background-repeat. और Background-repeat पे हम क्या लिखेंगे, नो रिपीट। रिपीट चाहिए तो रिपीट लिखेंगे, नो रिपीट लिखेंगे तो नो रिपीट आएगा। यहाँ पे हम लिख देंगे Background-repeat और यहाँ पे लिख देंगे नो रिपीट। और नो रिपीट लिखने के बाद यहाँ पे आप देखोगे तो ये पूरा का पूरा जो रिपीट हो रहा है वो सिंगल में कन्वर्ट हो गया। अब पूरे आपके बैकग्राउंड में सिर्फ एक ही बटन का इमेज है, ऑलराइट। उसके बाद Margin-Left तो मैंने ऑलरेडी समझा दिया है। तो यहाँ पे आपका खत्म होता है CSS Properties. और आपके सिलेबस में बहुत कम प्रॉपर्टीज थी, CSS की बहुत सारी प्रॉपर्टीज होती हैं, ठीक है। जो मैंने आपको दिखाया यहाँ पे CSS की बहुत सारी प्रॉपर्टीज होती है, ओके। यहाँ पे देखो ये सारी CSS की प्रॉपर्टीज है, ये सारी CSS की प्रॉपर्टीज आप देख सकते हो। ये तो आपने जो पढ़ा है वो बहुत ही मतलब समझ लो दस परसेंट प्रॉपर्टीज आपके सिलेबस में, बट इसके अलावा भी CSS की बहुत सारी प्रॉपर्टी होती है। तो I hope आपको सारी प्रॉपर्टीज समझ में आ गई रहेंगी। अब बस आपको एक काम करना है, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना है, और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लेना है, और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर भी करना है। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.